सो हरे कृष्णा ट्रेडर्स, आज ये वीडियो आप सभी लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा स्पेशल होने वाला है, क्योंकि आज इस वीडियो में मैं हमारे Advance Price Action Course का फुल इन्फो आपको देने वाला हूँ। हम लोग अपने Advance Price Action Course में क्या-क्या पढ़ाते हैं, उनके एक-एक टॉपिक को मैं आज आपको डीपली बताने वाला हूँ कि हम लोग अपने Advance Price Action Course में आपको क्या-क्या सिखाने वाले हैं और आखिर कैसे हमारे स्टूडेंट्स के इतने अच्छे रिजल्ट आ रहे हैं, वो सब कुछ आज आपको इस वीडियो में पता चलने वाला है। और प्लस इतना ही नहीं, मैं अपने हर वीडियोस में आपसे बोलता हूं कि हम आपको सिर्फ पढ़ाएंगे नहीं, आपको सपोर्ट देंगे, आपको गाइडेंस देंगे, आपसे प्रैक्टिस करवाएंगे, आपके प्रैक्टिस को चेक करेंगे, आपको प्रॉपर गाइडेंस देंगे। तो वो सब कुछ मैं आपको आज इस वीडियो में दिखाने वाला हूं कि कैसे जो भी स्टूडेंट हम हमारे से ज्वाइन हैं, हम उन्हें कैसे गाइडेंस देते हैं, कैसे उनसे प्रैक्टिस करवाते हैं, कैसे उनसे उनके एक-एक प्रैक्टिस को चेक करते हैं, वो सब कुछ मैं आपको आज इस वीडियो में दिखाने वाला हूं। तो, तो अगर आपने सोचा कि आपको मेरे साथ ज्वाइन होना है तो इस वीडियो के साथ आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि आपको हमारे साथ ज्वाइन होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। और आप हमारे स्टूडेंट के रिजल्ट तो देख ही रहे हो, अगर आपने नहीं देखा तो आप देख सकते हो हमारे telegram channel पे जाके कि हमारे स्टूडेंट के क्या रिजल्ट आ रहे हैं। हमने केवल तीन मंथ पहले पढ़ाना स्टार्ट किया था और तीन मंथ के अंदर रिजल्ट क्या है वो आप हमारे telegram channel पे जाके देख सकते हो। रिजल्ट भरा हुआ है हमारे telegram channel पे। तो ऐसा क्यों हो रहा है वो आज आपको इस वीडियो में पता चल जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो में मैं आपको हमारे कोर्स टॉपिक बताने वाला हूँ, आवर कोर्स टॉपिक। तो हम लोग अपने कोर्स में क्या-क्या पढ़ाने वाले हैं। तो हमारे कोर्स का जो सबसे पहला क्लास होता है वो है स्ट्रक्चर ऑफ द मार्केट। तो इसमें हम लोग क्या पढ़ाते हैं, देखो स्ट्रक्चर ऑफ द मार्केट ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसमें हम आपको क्या पढ़ाने वाले, देखो मार्केट हमेशा या तो ऊपर जा रहा होता है या तो नीचे जा रहा होता है, और कभी-कभी थोड़ा देर के लिए मार्केट रेंजिंग हो जाता है कुछ टाइम के लिए, ठीक है, रेंजिंग हो जाता है। तो अब अगर मार्केट ऊपर जा रहा है तो ऐसा नहीं कि मार्केट स्ट्रेट लाइन में ऊपर जा रहा है कि कंटिन्यूअसली ग्रीन ही कैंडल बन रही है, ऐसा कभी नहीं होता है। या फिर मार्केट नीचे आ रहा है तो कंटिन्यूअसली मार्केट नीचे ही जा रहा है। अगर ऐसा होता तो trading सबसे आसान होती है। अगर मार्केट ऊपर जा रहा है तो हम लोग अप की ट्रेड लेते चले जाते हैं, डाउन हो रही है तो डाउन की ट्रेड लेते चले जाते हैं। लेकिन ऐसा होता नहीं है। मार्केट ऊपर तो जाता है लेकिन मार्केट एक स्ट्रक्चर को फॉलो करते हुए जाता है।
मार्केट नीचे तो आता है लेकिन मार्केट एक स्ट्रक्चर को फॉलो करते हुए नीचे आता है। तो ये सब सीखने वाले हम लोग इस क्लास में। और प्लस मार्केट हमेशा तो अप ट्रेंड में रहेगा नहीं, हमेशा तो ऊपर जाएगा नहीं, कभी तो कभी डाउन ट्रेंड स्टार्ट करेगा। अब आप समझ लो अप ट्रेंड में आप ट्रेड कर रहे हो और डाउन ट्रेंड स्टार्ट हो गई और आप समझ नहीं पाए तो आपकी यहाँ पे ट्रेड भी लॉस हो सकती है। तो इस क्लास में आप ये भी सीखोगे कि जब ट्रेंड चेंज होती है अप से डाउन में या फिर डाउन से अप में, तो आप पहले ही पकड़ लोगे। जैसे कि मैं आपको चार्ट मिला के समझाता हूँ, आज आपको डीपली समझाने वाला हूँ कि आप हर एक टॉपिक में क्या-क्या समझने वाले हो। पूरा वीडियो जरूर देखना। लास्ट में आपको ये भी दिखाने वाला हूँ कि हम लोग अपने स्टूडेंट को कैसे प्रैक्टिस करवाते हैं और कैसे उनके प्रैक्टिस को चेक करते हैं। आज आपको सब कुछ आपके सामने हम ट्रांसपेरेंट करने वाले हैं, सब कुछ आपके सामने दिखाने वाले हैं हम लोग, क्योंकि ये आपका हक है जानना। तो मैं चार्ट को खोल लेता हूँ, फिर मैं आपको दिखाता हूँ कि आप इस स्ट्रक्चर क्लास में क्या सीखने वाले हो। आप चार्ट में और अच्छे से समझ पाओगे। तो ये मैंने चार्ट खोल लिया है, ठीक है। अब आप यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो मार्केट नीचे आ रहा है, लेकिन मार्केट ऐसे स्ट्रेट लाइन में नहीं, मार्केट एक स्ट्रक्चर को फॉलो करते हुए आ रहा है, ठीक है। उस स्ट्रक्चर के बारे में हम लोग पढ़ने वाले हैं। प्लस मार्केट को देखो, यहाँ पे अगर मैं यहाँ पे देखूँ, यहाँ पे तो भी मार्केट अभी नीचे जा रहा है। जैसे कि आप यहाँ पर देखो, मार्केट यहाँ पे क्या कर रहा था, मार्केट यहाँ से ऊपर जा रहा था, ठीक है। यहाँ से मार्केट पीछे से ही ऊपर ही जा रहा है मार्केट, ठीक है। लेकिन अब क्या हुआ, यहाँ से मार्केट नीचे जाने लगा, लेकिन लोग को क्या लगा कि यहाँ से मार्केट अगेन ऊपर जाएगा, क्योंकि यही मार्केट पीछे से करते हुए आ रहा है। तो यहाँ पे लॉस हो सकता है कि यहाँ से मार्केट नीचे, मार्केट ने डाउन ट्रेंड स्टार्ट कर लिया। तो हमें यहाँ पे ही समझना पड़ेगा कि मार्केट ने यहाँ पे डाउन ट्रेंड क्यों स्टार्ट किया। तो ये चीज भी आप स्ट्रक्चर क्लास सीख जाओगे और आप पहले ही बता दोगे कि यहाँ से मार्केट का डाउन ट्रेंड स्टार्ट होने वाला है। ये सब चीज आप सीख जाओगे पहले क्लास में, यानी कि आप मार्केट के पूरे के पूरे स्ट्रक्चर को समझ जाओगे सिर्फ पहले क्लास में ही। आप समझ जाओगे कि मार्केट कब अपना स्ट्रक्चर चेंज करेगा और मार्केट कब अप से डाउन में बदलेगा, कब डाउन से अप। जैसे कि यहाँ पे देखो, यहाँ पे मार्केट देखो नीचे जा रहा था, ऐसे मार्केट नीचे जा रहा है, लेकिन अचानक से ऊपर चल गया। तो यहाँ पे ही आप बता दोगे कि मार्केट ऊपर जाने वाली है। कैसे बताओगे, वो सब कुछ पहले क्लास में आपको क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो ये थी हमारी पहली क्लास की पार्ट। अब चलते हैं दूसरा क्लास में लोग क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। सेकेंड क्लास में हम पढ़ेंगे एसएनआर। एसएनआर मतलब होता है सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस। देखो बहुत लोग है ना सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस को ही बोलते हैं कि ये एडवांस नॉलेज है। नहीं है ये एडवांस नॉलेज, बेसिक नॉलेज है ये। सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस केवल पाँच परसेंट है Price action का, और लोग इसे ही Price action बना दिए हैं। सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस में भी आपको पहले ये जानना पड़ेगा कि स्ट्रॉन्ग सपोर्ट किसको कहते हैं और स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस किसको कहते हैं, ठीक है। क्योंकि मार्केट हर किसी सपोर्ट और रेजिस्टेंस से रिवर्स नहीं होता है। मार्केट स्ट्रॉन्ग सपोर्ट और रेजिस्टेंस से रिवर्स होता है, और वो भी हमेशा नहीं होता है। जैसे कई लोग सिखाते हैं कि हमें एसएनआर पे रिवर्स की ट्रेड लेना चाहिए, कई लोग तो बस एसएनआर लगाते रिवर्स की ट्रेड लगा देते, बस एसएनआर देखे रिवर्स के लिए लिए। ऐसा थोड़ी होता, आप सब लोग बताना, एसएनआर टूटता भी है, एसएनआर से रिवर्स भी होता है। तो क्या आपको पता है एसएनआर टूटेगा कब और एसएनआर से रिवर्स कब होगा? अगर आपको ये पता ही नहीं है कि एसएनआर टूटेगा कब या फिर एसएनआर से रिवर्स कब होगा, तो आप किस बेसिस पे ट्रेड ले रहे हो? यानी कि आप अंधेरे में तीर चला रहे हो। अगर तीर लग गया तो सही, नहीं लगा तो नहीं लगा। तो यानी कि अगर आप एसएनआर पे भी ट्रेड करते हो तो आपको पता होना चाहिए कि एसएनआर कब टूटेगा और एसएनआर से कब रिवर्स होगा, और उसके लिए आपको बहुत कुछ अलग से सीखना पड़ता है। जैसे कि आपको power, swing low, swing high, structure, ये सब कुछ जब आप मैच करके एसएनआर पे ट्रेड लोगे तब जाके आपकी विनिंग रेशियो 90% तक पहुंचती है। तो स्विंग लो स्विंग हाई मैंने जितनी भी अभी टॉपिक का नाम लिया वो सब हम लोग आगे पढ़ेंगे। और हम लोग केवल एसएनआर पे ट्रेड नहीं, हम लोग तो कंटिन्यूएशन की ट्रेड, रिवर्सल की ट्रेड, बहुत हर जगह की ट्रेड करते हैं, क्योंकि हम लोग Price action ट्रेडर है, हम लोग candlestick psychology ट्रेडर है, हम लोग एक एक कैंडल को रीड करना सीखेंगे। और असली ट्रेडर वही होता है जो एक एक कैंडल को रीड कर सके, ना कि कोई पैटर्न को रट लिया और बन गए ट्रेडर। तो ये है हमारा दूसरा टॉपिक। तीसरा टॉपिक है हमारा, इस टॉपिक का आपने कभी भी नाम नहीं सुना होगा। अगर आपने सुना है तो आप कमेंट में बता सकते हो, लेकिन आप हमारे स्टूडेंट नहीं होने चाहिए। ऐसा नहीं कि हमारे स्टूडेंट ही कमेंट में कर रहे हैं सर मैंने सुना है। अगर आप हमारे स्टूडेंट नहीं है और अगर आपने इसका नाम सुना तो आप लिखना कि सर मैंने तो सुना था, और अगर आप नहीं सुने तो चैलेंज मैं जीता, और आपने सुना है तो मैं चैलेंज हार जाऊंगा। तो थर्ड है सेंटर लाइन। ये सेंटर लाइन क्या होता है, मैं इसका इंपॉर्टेंस अभी आपको बता देता हूं। जैसे कि मान लीजिए मार्केट ऐसे ऊपर जा रहा है, ठीक है, इसमें हम लोग क्या सीखने वाले हैं आपको बता रहा हूं। फिर क्या होता है, मार्केट यहां से ऐसे नीचे आता है। अब कई लोग ये चीज सिखा रहे हैं, अगर लेफ्ट में मोमेंटम है तो राइट में भी मोमेंटम होगा, ऐसा कई लोग सिखाते हैं। तो क्या होता है, लोग ऐसे नीचे आ रहे तो लोग यहाँ पे डाउन की ट्रेड कर देते हैं, और कई बार क्या होता है, यहाँ से ग्रीन कैंडल आ जाता है बीच में से ही बिना किसी लेवल का, और लोगों का यहाँ पे लॉस हो जाता है। लोगों को पता नहीं चलता कि बिना किसी लेवल का मार्केट रिवर्स कहाँ से हुआ।
तो वहाँ पे सेंटर लाइन से होता है। इसको डीपली जानने वाले सेंटर लाइन को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, आपके, आपका बहुत पैसा बचाएगा केवल ये टॉपिक। सेंटर लाइन आप सीख गए ना, आपका बहुत पैसा बचा के रख देगा ये। जो होता है ना, कहीं से ही मार्केट रिवर्स हो जाती है, अगर आपको सेंटर लाइन का नॉलेज तो आप उसमें कहीं फंसोगे ही नहीं। मैं आपको चार्ट पे ले आके कुछ एग्जाम्पल दिखाता हूँ सेंटर लाइन का। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे, यहाँ पे आप देखो, मुझे यहाँ पे एग्जाम्पल मिला। मार्केट यहाँ पे देखो ऐसे नीचे जा रहा है, मोमेंटम अच्छा खासा है, तो इधर से ही मोमेंटम में ऊपर जाना चाहिए। अब यहाँ पे कुछ लेवल नहीं है, कुछ नहीं है यहाँ पे, कोई लेवल नहीं है यहाँ पे। तो यहाँ पे क्या मार्केट ऊपर जाए तो मार्केट और ऊपर जा रहा था, क्योंकि लेवल तो यहाँ पे है। तो ये वाला रेड कैंडल कहाँ से आ गया? इसमें तो लोग फंसेंगे, कैसे बचोगे आप इस पे, क्योंकि यहाँ पे सेंटर लाइन है, ठीक है। और भी मैं आपको कुछ एग्जांपल दिखा देता हूँ। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे देखो क्या हो रहा है, लेफ्ट मोमेंटम है, राइट में मोमेंटम होना चाहिए, कितना स्ट्रांगली जा रहा है, बायर्स कितने स्ट्रांग है, लेवल यहाँ पर है, तो ये सेलर कहाँ से आ गए? यहाँ पे तो लॉस होती ना, तो यहाँ पे सेंटर लाइन है। अगर आपके पास सेंटर लाइन का नॉलेज होता तो आप कभी भी इस पे लॉस नहीं करते। तो ये हम लोग सीखेंगे थर्ड क्लास में डीपली। अब चलते हैं हम लोग अपने फोर्थ टॉपिक पे। वीडियो लास्ट तक जरूर देखना, लास्ट में आपको जरूर बताने वाला हूँ कि हम लोग अपने स्टूडेंट को कैसे प्रैक्टिस ये सब कराते हैं, और ये टॉपिक तो जरूर देखना, बहुत कुछ आपको पता चलने वाला है असली नॉलेज के बारे में। आज इस वीडियो पे आप, मैं ये नहीं कह रहा हूँ हमारे साथ ज्वाइन हो या ना हो, लेकिन इस वीडियो के बाद आप कहीं वैसे जगह ज्वाइन नहीं होने वाले हो जहां पे आपको केवल कुछ पैटर्न्स या कुछ दो तीन ट्रेंड लाइन लगाना सिखा दिया, सिग्नल लगाना सिखा दिए, या फिर दो तीन पैटर्न बता दिए, मॉर्निंग स्टार इवनिंग स्टार बोल दिए ये है Advanced course. वैसे में आप कभी अब स्कैम नहीं होगे, आप फंसोगे नहीं। आज जब ये पूरा टॉपिक जान लोगे तो आपको क्लियर नॉलेज हो जाएगा कि फुल नॉलेज कहते किसको है, फिर कोई और आपको कभी भी आगे जाके स्कैम नहीं कर पाएगा आपके साथ, ठीक है। तो हम लोग बढ़ते हैं आगे। फोर्थ टॉपिक है हमारा RRC. RRC very very important topic है। जैसे कि मैं, जैसे कि मार्केट देखो ऊपर जा रहा है, ये भी मैं चार्ट पे ही समझाऊंगा आपको, लेकिन पहले आपको कैसे समझाता हूँ। जैसे कि मार्केट ऐसे ऊपर जाता है, हायर हाई हायर लो बनाता है, ठीक है। ऐसे मार्केट ऊपर जाता है हायर हाई हायर लो के फॉर्म में, और नीचे आता है लोअर लो लोअर हाई के फॉर्म में, ठीक है, लोअर लो लोअर हाई। अब ये हायर हाई बन रहा है तो हायर लो कभी ना कभी तो स्टार्ट होगा। अब मान लो आप हायर हाई के साथ जा रहे हो और हायर लो स्टार्ट हुए तो वहां पे आप फंस जाओगे। तो आरआरसी के हेल्प से आपको यहां पे ही पता चल जाए कि हायर लो स्टार्ट होने वाला है।
अब अब हायर लो के बाद हायर हाई स्टार्ट होगा तो आपको, अब मान लो हायर लो के साथ आप जा रहे हो, हायर हाई स्टार्ट हो गया तो यहाँ ही फंसोगे, तो आपको यहाँ पे ही पता चल जाए कि हायर हाई स्टार्ट होने वाला है। मतलब कि आप पहले ही बता दोगे कि अब यहाँ से हायर हाई नहीं, अब हायर लो स्टार्ट होगा, यहाँ पे हायर लो नहीं, अब हायर हाई स्टार्ट होने वाला है। यानी कि आप मार्केट से कदम आगे चलोगे, जैसे कि लोअर लो बन रहा है और लोअर हाई स्टार्ट होने वाला है, तो आप यहाँ पे ही बता दोगे, दोगे कि यहाँ से लोअर हाई बनने वाला है, और फिर आप यहाँ पे ही बता दोगे कि यहाँ पे लोअर लो बनने वाला है। तो ये है आरआरसी, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे हायर हाई हायर लो बन रहा है, फिर अगेन यहाँ से हायर हाई बनने जा रहा है, तो आप यहाँ पे ही बता दोगे कि अब हायर हाई बनने वाला है। कितना अमेजिंग नॉलेज है कि आप यहाँ पे बता दो कि अब मार्केट यहाँ से ऊपर जाएगा, फिर आप यहाँ पे ही बता दो कि मार्केट अब यहाँ पे हल्का सा नीचे आएगा। तो ये सब सीखोगे आप आरआरसी में, यानी कि मार्केट जो ऐसे मूव करता है तो आप यहाँ पे ही बताओ कि मार्केट अब नीचे आएगा, फिर आप यहाँ पे ही बता दो, दोगे कि आप यहाँ से मार्केट ऊपर जाएगा। तो ये हम लोग सीखेंगे आरआरसी में। तो ये थी हमारी फोर्थ टॉपिक। अब फिफ्थ टॉपिक क्या है हमारी? फिफ्थ टॉपिक है हमारा टारगेट। टारगेट ये लाइफ चेंजिंग टॉपिक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक। यानी कि अब देखो जैसे ये हायर हाई बना तो ये कहाँ तक जाएगा ये भी आपको पता चल जाएगा अब तो, और ये हायर लो कहाँ तक आएगा ये भी आपको पता चल जाएगा। फिर यहाँ से ये हायर हाई कहाँ तक जाएगा, फिर ये हायर लो कहाँ तक आएगा ये भी पता चल जाएगा। फिर अगर लोअर लो स्टार्ट हुआ, लोअर लो स्टार्ट हो गया तो ये लोअर लो कहाँ तक जाएगा आपको पता रहेगा। फिर ये लोअर हाई कहाँ तक जाएगा ये भी आपको पता रहेगा। आपको एक एक चीज पता चल जाएगा। आपको यही पता चलेगा कि हायर हाई से हायर लो में कैसे चेंज होगा, फिर आपको यही पता चलेगा कि हायर लो कहाँ तक आएगा, फिर आपको यही पता रहेगा कि हायर लो के बाद फिर हायर हाई कब स्टार्ट होगा आरआरसी के कारण, फिर आपको हायर हाई कहाँ तक जाएगा ये भी पता चल जाएगा। फिर, फिर, फिर मान लो यहाँ से लोअर लो ट्रेंड चेंज हो गया तो ये भी आपको पता चल जाएगा स्ट्रक्चर ऑफ द मार्केट के हेल्प से। फिर ये लोअर लो कहाँ तक जाएगा टारगेट की मदद से आपको ये भी पता रहेगा। मतलब कि आपको मार्केट पूरा, आप मार्केट को घोल करके पी जाओगे अपने अंदर, इतना आपको डीपली पढ़ाएंगे हम लोग। ये केवल इन चार से पांच क्लास में ही आपको मार्केट इतना डीपली समझ में आ जाएगा कि आप मार्केट के किंग बन जाओगे। लेकिन अभी भी काफी सारा टॉपिक जरूरी है सीखना, क्योंकि हमें एक मिनट कैंडल पे ट्रेड करना है और एक मिनट कैंडल पे भी और भी काफी चीज हमें सीखनी पड़ती है। ये थी हमारी फोर्थ फिफ्थ टॉपिक टारगेट पे।
सिक्स्थ क्लास है हमारा advance structure. Structure of the market पहला क्लास था, सिक्स्थ क्लास है एडवांस स्ट्रक्चर। इसमें क्या है, कोई कोई मार्केट में कुछ स्पेशल स्ट्रक्चर बन जाता है, कभी रेंजिंग हो जाता है, कभी कुछ स्पेशल स्ट्रक्चर बनता है जो काफी ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड लगता है लोगों को, लेकिन इस क्लास में वो चीज भी आपको इजीली समझ में आ जाएगा। कभी-कभी मार्केट रेंज हो जाता है, कंसोलिडेट हो जाता है, मतलब कि भारी सी भारी मार्केट की स्ट्रक्चर इस क्लास में आपको करने का आपको समझ में आने लगेगा। ये इतना एडवांस क्लास है। सेवेंथ क्लास है हमारा swing low and swing high. इसमें अगर आपको रिवर्सल ट्रेड में महारत पाना है तो ये वो टॉपिक है जो आपको मदद करने वाली है। मैंने कहा था ना एसएनआर पे सिर्फ ऐसे ट्रेड नहीं लेते हैं, एसएनआर पे क्या-क्या मदद लेते हैं, तो S N swing low swing high भी बहुत ज्यादा काम आने वाला है एसएनआर पे ट्रेड करने के लिए। एसएनआर या कोई भी रिवर्सल ट्रेड में अगर आप स्विंग लो स्विंग हाई को समझ गए तो आप कोई भी रिवर्सल ट्रेड की आपकी विनिंग रेशियो 80 से 90% ईजिली पहुंच जाएगी। 100% तो मैं किसी चीज को बोलता ही नहीं हूं, क्योंकि मार्केट को ह्यूमन चला रहा है और ह्यूमन कोई रोबोट नहीं है जो हम लोग 100% बोल सकते हैं। मैथ्स में दो प्लस दो चार होता है, लेकिन ह्यूमन के बिहेवियर को दुनिया में कोई भी 100% प्रेडिक्ट नहीं कर सकता है। और मार्केट में कौन है? बायर्स हैं और सेलर्स हैं। बायर सेलर और मेरे और आपकी तरह ह्यूमंस है, रोबोट नहीं है। तो ह्यूमन साइकोलॉजी चला रहा है मार्केट को, तो यहाँ पे कुछ भी श्योर शॉट और 100% नहीं है। 90% हो सकता है, लेकिन 90% के लिए भी आपको बहुत कुछ सीखना पड़ता है। तो ये स्विंग लो स्विंग हाई अगर आप सीख गए तो आपका रिवर्सल ट्रेड में आप महारत पालोगे। फिर एट क्लास है हमारा power class one. Power class one में हमारे क्या क्या टॉपिक है मैं आपको बताया था। इसमें हमारे एक पहला टॉपिक है हमारा विनिंग कैंडल। विनिंग कैंडल, इसमें हम विनिंग कैंडल के बारे में पढ़ते हैं। दूसरा हम पढ़ते हैं पॉकेट खाली कैंडल के बारे में। बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है, कहीं नहीं आपने सुना होगा ये सब, लेकिन ये सब बहुत ही जबरदस्त टॉपिक है। फिर तीसरा इसमें पढ़ाएंगे आपको क्वीन कैंडल के बारे में। आप भी सोच रहे हो क्या क्या नाम बता रहे हैं, अब है तो है, ये सब बहुत ही जबरदस्त है, पढ़ोगे ना तो, और जब ये सब जब मार्केट में मिलती है तो इस पे बहुत ही जबरदस्त ट्रेड विन होती है। तो ये है एट आठवां क्लास हमारा पावर क्लास वन का। नाइन्थ क्लास हमारी होती है पावर क्लास टू।
इसमें आपको पता चलेगा कैसे पावर को हम लोग खुद से कंपेयर करते हैं, अपोजिट ग्रुप से कंपेयर करते हैं, और कैसे पावर को कंपेयर करके आप फिर ट्रेड कर पाओगे रिवर्सल की या फिर कंटिन्यूएशन की, आप किसी भी चीज़ की ट्रेड इजीली पावर के हेल्प से कर पाओगे। आप समझ पाओगे कि आप कहाँ पे ट्रेड करना है और कहाँ पे नहीं। ये क्लास बहुत ज़्यादा आपको हेल्प करने वाली है रिवर्स ट्रेड में भी, कंटिन्यूएशन ट्रेड में भी, और ये क्लास आपको बचाएगी भी बहुत जगह। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्लास है। फिर टेंथ नंबर पे अभी तक हमने जितना पढ़ा उसको हम लोग कंबाइन करने वाले हैं, जिसलिए अब क्लास है how to combine all knowledge. अभी तक हमने जितना भी पढ़ा उसको अब कंबाइन करके कैसे यूज करना है वो हम लोग सिखाएंगे टेंथ नंबर क्लास में। आपको एक एक क्लास को कंबाइन करेंगे और फिर यहाँ से आपको एक एक कैंडल को रीड करेंगे आपके साथ हम। फिर इलेवेंथ में अब छोटा छोटा चार टॉपिक और है, जिसको चार टॉपिक और सिखाएंगे। वो है पहला डीप लेवल। ये डीप लेवल क्या है आपको बहुत डीपली समझाएंगे, क्योंकि इसका नाम ही है डीप लेवल, तो डीपली तो समझाएंगे ही। इसमें क्या है, कुछ कुछ स्विंग हाई वाले लेवल होते हैं। जैसे स्विंग लो स्विंग हाई मैंने बताया, स्विंग स्विंग लो स्विंग हाई के कुछ लेवल्स होते हैं, उसमें से कुछ स्ट्रॉन्ग लेवल होते हैं, कुछ वीक लेवल होते हैं। कब हमें ब्रेकआउट के बाद वेट करना है, कब हम ब्रेकआउट के बाद भी ट्रेड कर सकते हैं, ये सब कुछ इस क्लास में आपको बता देंगे हम। कई बार क्या है, हम लोग लेवल पे ब्रेकआउट होने के बाद भी ट्रेड करते हैं, जैसे कि ऐसे ये कैंडल आया, ठीक है, और यहाँ पे एक लेवल है, इस तरीके का लेवल है, ठीक है। तो कई बार अगर मार्केट ऐसे लेवल को ब्रेक करता है तो हम लोग यहाँ पे भी कंटिन्यू की ट्रेड करते हैं, लेकिन और कई बार नहीं भी करते हैं। कब करते हैं कब नहीं करते, ये सब कुछ आपका इसमें क्लियर होगा डीप लेवल में। ट्वेल्थ नंबर पे हम लोग पढ़ने वाले हैं gap up gap down. Market में कई बार gap up gap down opening होता है, तो वो गैप अप गैप डाउन क्यों होता है, उसका क्या रीजन है, बहुत डीपली समझाऊंगा। कब हमें गैप अप गैप डाउन के साथ ट्रेड करना है और कब नहीं करना है, कब गैप अप गैप डाउन में रिवर्स की ट्रेड करनी है, कब गैप अप गैप डाउन में कंटिन्यूएशन की ट्रेड करनी है, कहां करनी है कहां नहीं करनी है, ए टू जेड पूरा सब कुछ समझाने वाले इस क्लास में। थर्टींथ नंबर पे हमारा क्लास है How to take margin of safety, how to take margin of safety. बहुत लोग बोलते हैं कि मैं यहाँ पे मार्जिन ऑफ सेफ्टी से लूंगा, मैं ऊपर जाने पे लूंगा, नीचे जाने पे लूंगा, बट क्यों लेना वहां पे मार्जिन ऑफ सेफ्टी? कई जगह हम लोग ओपनिंग पे ट्रेड करते हैं और कई जगह मार्जिन ऑफ सेफ्टी से करते हैं। कई लोग तो बस तुक्का में मैं यहाँ पे मार्जिन ऑफ सेफ्टी लूंगा, उनके पास कोई लॉजिक नहीं कि आपने वहाँ पे मार्जिन ऑफ सेफ्टी क्यों लिया, बस ऐसा ही लूंगा, सुन लिया यूट्यूब पे सब लोग मार्जिन ऑफ सेफ्टी ले रहे हैं। तो इस क्लास में आपको पता चलने वाला है कि हमें कब मार्जिन ऑफ सेफ्टी लेना और कब नहीं, और कहां से लेना है, क्यों लेना है, सब कुछ। आप हमारे लाइव ट्रेडिंग का वीडियो देखते होंगे, उसमें कई बार हमने मार्जिन ऑफ सेफ्टी ट्रेड लेकर विन किया और जिस पॉइंट पे हम लेते हैं उससे नीचे ही क्लोज होता है, तो वो कोई तुक्का में हम लोग नहीं लेते हैं, हमें पता है कि यहां से लेना और यहां से क्यों लेना है। तो वो सब कुछ आपको इस क्लास में बताया जाएगा और आपको एक एक चीज क्लियर हो जाएगा कि मुझे कहां से मार्जिन ऑफ सेफ्टी पे ट्रेड लेना है और कहां पे मुझे ओपनिंग पे ट्रेड करना है। फोर्टीन नंबर का हमारा क्लास है left leg. Left leg, left leg भी एक मिनी लेवल होता है जो कई बार मार्केट में बनता है, ठीक है। जैसे मैं चार्ट पे आपको दिखाता हूं लेफ्ट लेग कैसा होता है। जैसे यहां पे देखो मार्केट ऐसे देखो नीचे आ रहा था तो यहां से ग्रीन कैंडल आया, बस एक कैंडल, तो इसको लेफ्ट लेग कहते हैं। तो कई लोग क्या है यहाँ पे ट्रेड नहीं कर पाते, उनको पता नहीं चलता कि यहाँ पे ग्रीन कैंडल है, यहाँ पे क्या होगा, लोग को समझ नहीं आता है। तो यहाँ पे कई बार ऐसे लूप में होते हैं, बीच में ग्रीन कैंडल आ गए, रेड कैंडल आ गए, तो लोग वहाँ पे बहुत कंफ्यूज हो जाते हैं कि भाई वहाँ पे कैसे ट्रेड करें, क्या करें। तो लेफ्ट लेग पे कैसे ट्रेड करना है, ट्रेड करने का क्या तरीका है, डीपली बताएंगे आपको एक एक चीज, ठीक है। फिफ्टीन नंबर हमारा क्लास है, very very important class, edge. ये एज के बारे में मैं क्या बताऊं, ये क्लास आपकी पूरी क्या बताएं, अभी तक आपने जितना पढ़ा है उस पर ये धार लगा देगा ये क्लास। ये क्लास आपको क्लियर कर देगा कि आपको कब कहां कैसे सोचना है, जैसे कि मेजर में कैसे ट्रेड करना है, माइनर में कैसे ट्रेड करना है, क्या सही तरीका है ट्रेड करने का, मतलब कि ये आपको एक एक चीज क्लियर करवा देगा। ये क्लास करने से आपका पूरा चीज क्लियर हो जाएगा मुझे ट्रेड कहां पे करना है और मुझे ट्रेड कहां पे नहीं करना है। एक असली ट्रेडर वही होता है जिसको पता है कि कहां पे मुझे ट्रेड करना है, कहां पे मुझे नहीं करना है। आप खुद सोच के देखो, एक नॉर्मल इंसान और एक ट्रेडर में क्या फर्क होता है। नॉर्मल इंसान को ये पता नहीं कि मुझे कहाँ ट्रेड करना है कहाँ नहीं करना, वो बस आता है तुक्का में मार देता है। लेकिन ट्रेडर को पता होता है कि मुझे यहाँ पे ट्रेड लगाना है और यहाँ पे मुझे नहीं लगाना है।
तो ये क्लास आपको सारा चीज क्लियर कर देगा, एज कि आपको कैसे सोचना है। जैसे मार्केट में अगर हाइयर हाई बन रहा है तो हाइयर हाई में मुझे कैसे ट्रेड लेना है, क्या तरीका है वो पता चल जाएगा। अब ये हायर लो बना तो इस हायर लो में ट्रेड लेने का क्या तरीका है, ये सब कुछ आपको क्लियर होने वाला है इस क्लास में। तो ये टोटल 15 टॉपिक्स रहेंगे। इसके बाद फिर हमारा क्लासेस चलता है। इसके बाद स्टोरी मेकिंग की। स्टोरी मेकिंग में क्या है कि हम लोग अपने स्टूडेंट के साथ एक एक कैंडल को रीड करते हैं मार्केट में बैठकर। और ये एक क्लास नहीं, ये, ये होते रहता है, 1 2 3 4 होते रहता है ये क्लास, लेकिन टोटल टॉपिक है इतने, तो इतने सारे क्लासेस आपको मिलेंगे। और ये स्टोरी मेकिंग में आपको एक एक कैंडल रीड करना आपको सिखाया जाएगा, आपको एक एक कैंडल का साइकोलॉजी समझ में आने लगेगा। और जब आप ये सब सीखने के बाद जब आप trading करने जाओगे तो आपके लिए trading बहुत आसान होने वाला है। आपके लिए सब कुछ आपको लगेगा कि आपने क्या सीख लिया है। जब आप ये सब कुछ सीख जाओगे तो ये सारी चीजें आपको हम लोग सिखाने वाले हैं, ठीक है। अब जैसे कि मैंने आपको बोला था कि इस वीडियो के लास्ट में आपको दिखाने वाला हूं कि हमारे साथ जितने भी स्टूडेंट ज्वाइन हैं उनसे हम लोग कैसे प्रैक्टिस करवाते हैं, कैसे उनकी प्रैक्टिस को चेक करते हैं। तो ये देखो, ये सारा नॉलेज आप तभी अपने अंदर डाल पाओगे जब आपको प्रॉपर गाइडेंस मिलेगा गुरु का। क्योंकि देखो, आ, केवल आप मेरे क्लास कर लेने से आप ट्रेडर नहीं बन जाओगे। उस क्लास करने के बाद जब आप प्रैक्टिस करोगे तो आपके अंदर डाउट आएंगे, उन डाउट को सॉल्व करना जरूरी है, प्रैक्टिस सही तरीके से करना जरूरी है, वो भी हमारे गाइडेंस में रहकर। तो अब मैं आपको हमारे स्टूडेंट का दिखाने वाला हूँ कि हम लोग कैसे उनको गाइडेंस देते हैं और सब कुछ आपके सामने ट्रांसपेरेंट करने वाला हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। वैसे तो हम लोग लाइव क्लास देते हैं जूम पे, तो लाइव क्लास तो मैं आपको नहीं दिखा, कैसे दिखा दूंगा, वो तो लाइव होता है। तो लाइव क्लास में हमारे स्टूडेंट काफ़ी सारे हमसे क्वेश्चंस करते हैं, उसमें तो काफ़ी सारे उनके डाउट सॉल्व होते ही हैं, लेकिन उसके बाद भी उन कैसे उनके, उनको प्रैक्टिस करवाया जाता है वो अब मैं आपको दिखाने वाला हूँ। तो यहाँ पे मैंने खोल लिया है। तो सबसे पहले अभी हमारा नया बैच स्टार्ट हुआ है, बैच नंबर 9। तो चलिए पहले इसको देख लेते हैं। ये है हमारा बैच नंबर 9। इसमें हमारे बैच 9 के स्टूडेंट हैं। इसमें कितने स्टूडेंट हैं मैं आपको दिखा देता हूँ। इसमें हमारे टोटल 30 स्टूडेंट है। 30 में से कुछ हमारे टीम मेंबर है। हमारे टोटल इसमें कितने टीम मेंबर हैं, हम 4 टोटल टीम मेंबर है, बाकी हमारे इसमें 26 स्टूडेंट्स हैं, ठीक है। तो देखो कैसे ग्रुप में लोग प्रैक्टिस करवाते हैं। मैं आपको जैसे आज का ले जाऊं, स्टार्टिंग पे ले जाता हूं, कैसे प्रैक्टिस करवाते हैं उनसे, तो मैं आपको दिखाता हूं, ठीक है। जैसे कि इनकी अभी तक एक ही क्लास हुई है, ठीक है।
जैसे कि पहले हम लोग ये ये मेरी टीम मेंबर है, ये ठीक है, इन्होंने एक पहले हम लोग सुबह में एक चार्ट्स की फोटोज भेजते हैं, ठीक है। अब इन्होंने ये फोटो भेज दिया, ये प्रैक्टिस के लिए हम लोग भेजते हैं हर दिन। जो मैंने पढ़ाया है उस पर प्रैक्टिस करना जरूरी है, तो प्रैक्टिस करने के लिए हम लोग ऐसा स्क्रीनशॉट लेके भेजते हैं। अब ये हमने होमवर्क दे दिया, देखो यहाँ पे लिखा है टू डेज टास्क, ठीक है, ये हमने भेजा। अब इस पे स्टूडेंट लोग क्या करेंगे, प्रैक्टिस करके भेजते हैं। जैसे कि इसने ये प्रैक्टिस किया, इस स्ट्रक्चर पढ़ाया गया है, तो ये अभी स्ट्रक्चर पे लोग प्रैक्टिस करें। जो जो टॉपिक पढ़ाया जाता है आपको उस टॉपिक पे प्रैक्टिस करके भेजना है। इसने देखो जैसे कि यहाँ पे इसने ऐसे स्ट्रक्चर की प्रैक्टिस करके भेजी है, ठीक है। अब इससे हम लोग क्या करते हैं, हमारे टीम मेंबर इसको चेक करेंगे, हमारे टीम मेंबर या फिर मैं, देखो यहाँ पे लिखा वेरी गुड ऑल करेक्ट, करेक्ट, क्योंकि इसने सारा प्रैक्टिस सही किया है, ठीक है। तो इससे क्या करता है, लोग स्टूडेंट को पता चलता है कि वो सही तरीके से प्रैक्टिस कर पा रहे हैं। जैसे इन्होंने प्रैक्टिस किया स्ट्रक्चर की, ठीक है, यहाँ से इन्होंने उन चारों फोटो पे प्रैक्टिस किया और इन्होंने ग्रुप में भेजा, ठीक है। तो अब देखो इन्होंने कब भेजा था, ग्यारह फोर्टी थ्री ए एम पे, ठीक है। और देखो 11:52 में मात्र 9 मिनट के अंदर मेरे टीम मेंबर ने इसके प्रैक्टिस को चेक कर दिया और यहाँ पे जो जो गलती इसने यहाँ पे सुधार के इसको भेजा है ताकि उसको पता चले कि उन्होंने कहाँ पे गलती किया, जिससे कि इनका क्लियर हो। बस 9 मिनट के अंदर इसके प्रैक्टिस को चेक कर लिया गया। तो आप देख सकते हो स्पीड, पहला, पहला ने भेजा था 10:07 में, तो 10:24 मात्र 17 मिनट के अंदर इसकी प्रैक्टिस को चेक कर लिया गया था। तो ऐसे ऐसे डाउट पूछेंगे और आपका इतना जल्दी प्रैक्टिस चेक हो जाएगा। तो देखो यहाँ पे इसने गलती की हुई तो यहाँ पे सुधार करके भेजा है मेरे टीम मेंबर ने। आप लोगों को समझ नहीं आएगा क्योंकि आप लोगों ने क्लास नहीं लिया है। जैसे कि यहाँ पे इसकी गलती थी, इसकी यहाँ पे, यहाँ पे इसने सुधारा है मेरे टीम मेंबर ने कि आप यहाँ पे गलती किए। तो ऐसे करके इनके प्रैक्टिस को चेक किया जा रहा है। अब जैसे इन्होंने भेजा, यहाँ पे चेक कीजिए, जैसे इसने प्रैक्टिस किया तो यहाँ पे इनकी प्रैक्टिस को चेक किया गया है। यहाँ पे लिखा गया है कि ज़बरदस्त प्रैक्टिस सब सही है, मैंने ही इनकी प्रैक्टिस को चेक किया, इन्होंने सारा सही किया था, तो मैंने अभी भेजा कि आपने सही सब, सही सब किया है। तो देखो अब एक स्टूडेंट ने और भेजा है तो इनका भी प्रैक्टिस को चेक करेंगे। तो ऐसे चलता है, इसमें हमारा बहुत टाइम जाता है, लेकिन मज़ा भी आता है हमें, क्योंकि हमें हेल्प करना, आपको ट्रेडर सिखाना। आप चलो बैच एट दिखाते हैं। ये देखो बैच एट है, इसमें हमारे करीब करीब 53 मेंबर्स है, जिसमें कि हम में से लगभग एक दो तीन चार पाँच छः मेंबर्स हैं, छः हम लोग टीम मेंबर्स हैं, बाकी सारे 47 स्टूडेंट हैं हमारे बैच एट में, ठीक है। तो देखो ये सब स्टूडेंट चेक करके भेजे हैं, ये सब स्टूडेंट ने अपना प्रैक्टिस करके भेजा है, ठीक है। और यहाँ पे देखो, यहाँ पे उन्होंने लिखा है कि यहाँ पे आपको लॉजिक भी भेजना है, मेरे टीम मेंबर है, ठीक है। और दिखा देता हूँ, ये देखो इन्होंने प्रैक्टिस करके भेजा, ठीक है। और इसमें कुछ गलती था तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे इन्हों-, इनका कुछ यहाँ पे कुछ गलती था, मिस्टेक था, तो यहाँ पे मेरे टीम मेंबर ने इसको बताया कि यहाँ पे आपने कुछ मिस्टेक किया है, जिससे क्या होगा, इन, ये भी समझ गए कि यहाँ पे गलती हुआ तो वो उसको सुधार लेंगे। तो ऐसे करके एक एक को देखो कितने लोग अच्छे से लोग प्रैक्टिस कर रहे हैं यहाँ पे। ये देखो इसको लोग प्रैक्टिस कर रहे हैं अच्छे से। ये देखो ये स्टूडेंट ने प्रैक्टिस भेजा है, ठीक है, यहाँ पे हमारे स्टूडेंट ने प्रैक्टिस किया। तो ऐसे करके लोग आगे बढ़ रहे हैं, ठीक है। देख रहे हो प्रैक्टिस कर रहे कैसे लोग। ये देखो एक और स्टूडेंट ने यहाँ पे प्रैक्टिस किया है, चार उन्होंने प्रैक्टिस करके भेजा यहाँ पे। काफ़ी ये सब काफ़ी एडवांस टॉपिक का प्रैक्टिस चल रहा है क्योंकि बैच एट काफ़ी आगे निकल गई है। तो यहाँ पे उन्होंने प्रैक्टिस भेज किया और यहाँ पे मेरे टीम मेंबर ने वापस उसका आंसर दिया कि आपने यहाँ इतना ऊपर डीजे लगाने की जरूरत नहीं थी, मतलब वो आंसर बता रहे हैं कि यहाँ पे ये गलती है, वो उसको सुधार कर रहे हैं। तो ऐसे करके लोग सीख पाते हैं प्रैक्टिस करके और प्रॉपर नॉलेज लेकर, ठीक है। तो आज आपके सामने मैंने सब कुछ ट्रांसपेरेंट कर दिया कि लाइव क्लास में तो आप क्वेश्चन कर ही सकते हो, लाइव क्लास के बाद भी आपसे प्रैक्टिस करवाएंगे, अपने गाइडेंस में रहकर आपको आपसे सब कुछ क्लियर करवाया जाएगा। आज मैंने आपके सामने सब कुछ ट्रांसपेरेंट कर दिया है, ठीक है। जो मैं हमेशा बोलता था गाइडेंस में रखेंगे, सब कुछ क्लियर कर दे, क्या है, क्या चल रहा है, क्या नहीं, क्योंकि ये जानना आपका हक था। क्योंकि बाइनरी ऑप्शन मेरे ख्याल में एक ऐसा फील्ड है जिसमें स्कैमर भरे पड़े हैं, तो लोग बहुत डरते हैं किसी से भी सीखने में। तो मैंने सोचा क्यों ना अब, अब लोग जब जो स्कैमर है वो अगर डर नहीं रहे खुद को इतना प्रमोट करने में, तो हम लोग तो भाई सबको लोग को दिल से सिखा रहे हैं, तब तो हमें जरूर खुलकर बताना चाहिए आपको कि देखो हम लोग कैसे सिखा रहे हैं, और ये आपका हक भी है जानना। तो इसलिए मैंने आपके सामने सबको ट्रांसपेरेंट कर दिया है। तो ये सारे टॉपिक सिखाए जाएंगे और इस तरीके से आपको गाइडेंस के साथ सिखाया जाएगा। तो अगर आप trading सीखना चाहते हो तो बेफिक्र होकर आप हमारे साथ ज्वाइन हो सकते हो। आपको दो मंथ के अंदर ट्रेडर बना के छोड़ेंगे, ये मैं अभी लिख कर गारंटी देता हूँ। बस शर्त इतना कि आप भी सीरियस होने चाहिए trading को लेकर, ठीक है। बाकी अगर आपको हमारे स्टूडेंट के रिजल्ट को देखना है तो डिस्क्रिप्शन में हाँ telegram channel का लिंक मिल जाएगा, उसे ज्वाइन कीजिए और देखिए हमारे स्टूडेंट का रिजल्ट, पूरा रिजल्ट भरा हुआ है और ये केवल तीन मंथ के अंदर ये सब हुआ है। इतने सारे स्टूडेंट के रिजल्ट आ रहे हैं, हमारे अस्सी परसेंट स्टूडेंट के रिजल्ट आ रहे हैं, तो आप जाके देख सकते हैं। सो आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी हो। वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए कीप लर्निंग, कीप ग्रोइंग।